Hello foodies, welcome back to my YouTube channel. अगर आपके घर पे अचानक से मेहमान आ जाते हैं और आप कुछ अच्छा सा डेजर्ट प्रेजेंट करना चाहते हैं तो लीजिए आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ रवे की phirni. रवे को हम सूजी और semolina भी कहते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान और ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में मैं एक लीटर फुल फैट मिल्क डाल दूँगी और इसे हम बॉईल होने देंगे। तो जब तक हमारा दूध बॉईल हो रहा है तब तक हम एक कटोरी में दो चम्मच दूध ले लेंगे और उसमें saffron यानी कि केसर हम भिगा के रख देंगे। देखिए हमारा दूध बॉईल होने लगा है, मैं इसे चला देती हूँ। आप चाहें तो केसर को पानी में भी भिगा के रख सकते हैं और दूध को हमें कंटिन्यूसली चलाते रहना है वरना नीचे साइड से दूध जलने लगेगा। तो जब तक दूध हमारा पक रहा है तब तक मैंने रवा लिया, रवे मैंने वार्म वाटर डाला है और इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी और इसे पाँच से दस मिनट के लिए हम रेस्ट पर रख देंगे। रवे और पानी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। मैं इसे साइड में रख देती हूँ। साथ ही साथ हम दूध को भी चेक करते रहेंगे ताकि वो पेंदी में लगे ना। अब मैं मिक्सर जार ले रही हूँ, उसमें पंद्रह से बीस पिस्ता ले लूँगी और उसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लूँगी। दूध हमारा रेडी हो गया। अब मैं भिगोया हुआ रवा भी डाल दे रही हूँ उसमें। ये मैंने पचास ग्राम रवा लिया था। साथ ही साथ मैं इसमें पचास ग्राम शक्कर डाल दे रही हूँ। आप मीठा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इसे हम अच्छे से स्टर करेंगे ताकि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना बने। अब मैं इसमें पिस्ता का पेस्ट डाल दूँगी और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं भिगोया हुआ केसर डाल दे रही हूँ और इसे हम अच्छे से स्टर करेंगे। देखिए इसमें बहुत ही प्यारा येलो कलर आ गया है। कैमरे में इतना अच्छे से नहीं दिख रहा है पर सामने से बहुत ही अच्छा दिख रहा था ये। देखिए ये बिल्कुल रेडी है। अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। ये मैंने इस तरीके के मिट्टी वाले बर्तन लिए हैं, आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। इसमें phirni सर्व करने से phirni का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। जो मिट्टी की खुशबू होती है ना वो phirni में चली जाती है, बहुत ही टेस्टी लगता है। अब मैं phirni इसमें सर्व कर देती हूँ। डेकोरेशन के लिए मैं ऊपर से गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल दे रही हूँ और चॉप किया हुआ पिस्ता काजू बादाम डाल देंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है और कम इंग्रेडिएंट में बनके झटपट तैयार हो जाता है। मिट्टी के बर्तन में phirni को सर्व करने से phirni में चार चांद लग जाते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, comment करें और share करें। और नहीं है तो मेरे चैनल को subscribe कर लें। बाय।